हे गाइस, स्वागत है आप सभी का purpose stock market analysis YouTube channel में। आज मैं यहाँ पर देखने वाले हैं कि penny stock आपको किस तरीके से ढूंढना है बिल्कुल आसान तरीके से, और सॉफ्टवेयर कौन सा यूज़ करना है ये मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो के अंदर आपको पूरी जानकारी देने वाला penny stock आखिर होता क्या है, कौन से penny stock अच्छे होते हैं, और यहाँ पर मैं आपको लाइव यहाँ पर मतलब स्क्रीन करके दिखाने वाला हूँ penny stock कौन से अच्छे हैं। ओके, तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए वीडियो पूरा देखे, आपको सभी डाउट यहाँ पर मैं क्लियर करूँगा। और फिर भी अगर आपके डाउट रहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और आगे चल के अगला वीडियो में मैं आपके डाउट यहाँ पर क्लियर करूँगा। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं penny stock आखिर होता क्या है। देखिए, penny stock यहाँ पर सबसे पहले इंपॉर्टेंट होता क्या है कि जिसकी प्राइस कम होती है। ओके, मतलब जिसकी प्राइस अभी पाँच रुपये चल रही है, दो रुपये चल रही है, एक रुपये चल रही है, उसे penny stock कहा जाता है। लेकिन ऐसे penny stock के अंदर भी आपको एक अच्छे penny stock कैसे ढूंढना है, मतलब मार्केट में तो इतने बड़े penny stock है, ओके, इतने ज़्यादा penny stock है, मतलब इतने बड़े स्टॉक है, इनमें से भी अगर आपको यहाँ पर कुछ स्टॉक यहाँ पर अच्छे स्टॉक वो भी penny stock ढूंढना है तो वो भी एक मुसीबत वाली काम है, मतलब ये वो भी एक दिक्कत वाला काम है और बिल्कुल आसान काम नहीं है वो भी। तो इसलिए मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि penny stock आपको कैसे ढूंढना है। देखिए, सबसे पहले penny stock होता क्या है तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। जिसकी प्राइस लगभग पाँच से कम है, दस रुपये से कम है, ट्वेंटी रुपीज़ से कम है, उसे penny stock कहा जाता है। उसी के साथ अगर डेप्ट टू इक्विटी रेशो उसका अच्छा है तो उसे अच्छा penny stock कहा जाता है। मतलब कंपनी के ऊपर अगर डेप्ट ही कम है तो वो penny stock और भी अच्छा होता है। उसी के साथ अगर उसका मार्केट कैपिटल दस रुपीज़ से कम है, मतलब दस करोड़ से कम है, तो उसे और भी एक अच्छा penny stock कहा जाता है। उसी के साथ आप और क्राइटेरिया लगा सकते हैं, जैसे कि आपका पी रेशो कितना होता है, उसी के साथ उसका लास्ट थ्री इयर्स का सेल्स ग्रोथ अपसाइड में होना चाहिए, मतलब उसके अंदर ग्रोथ होनी चाहिए। उसी के साथ उसके अंदर जो प्रॉफिट है लास्ट थ्री इयर्स का, उसके अंदर भी प्रॉफिट ग्रोथ होनी चाहिए। तो ऐसे penny stock आप यहाँ पर ढूंढ सकते हैं। ये बिल्कुल आसान तरीका है। तो अब चलिए, ये जो मैंने यहाँ पर क्राइटेरिया लगा रखा है penny stock के लिए, सबसे पहले उसकी प्राइस लेस देन फाइव रुपीज़ होनी चाहिए, डेप्ट to equity ratio less than one होना चाहिए, उसी के साथ उसका market capital less than sorry greater than ten crore होना चाहिए। अब ये मैं क्राइटेरिया लगा के आपको बता देता हूँ किस तरीके से आपको penny stock ढूंढना है। इसके अंदर आप अपने और भी क्राइटेरिया यहाँ पर लगा सकते हैं। ऐसे नहीं कि ये penny stock मतलब जो मैंने क्राइटेरिया लगाया है यही penny stock है। ओके, आप अपने हिसाब से भी लगा सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये penny stock अच्छे होते हैं, इसके अंदर और भी क्राइटेरिया लगाना चाहिए, लेकिन मैं आपको एक बेसिक तरीके से बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप कर सकते हो। ओके, यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले आ जाते हैं गूगल पर। गूगल पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, टिकर टेप यहाँ पर डाल देना है। ओके, तो यहाँ पर मैंने टिकर टेप डाल दिया। जैसे टिकर टेप मैंने डाल दिया तो यहाँ पर टिकर टेप की जो वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जाएंगी। उसके बाद यहाँ पर आपको एक एरो दिखेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पर आपको एक screener का यहाँ पर ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है।
अब जैसे आपने इसके ऊपर क्लिक कर दिया तो यहाँ पर आपको ऑलरेडी यहाँ पर कुछ screener करके यहाँ पर स्टॉक आ जाएंगे। अब ये जो स्टॉक है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका मार्केट कैपिटल वगैरह ये सभी यहाँ पर दिया हुआ है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें अपना जो screener है मतलब अपना जो penny stock का क्राइटेरिया है वो यहाँ पर लगा देना है। ओके, सबसे पहले हम लगा देते हैं जिसकी price less than five rupees होने चाहिए। तो यहाँ पर मैं लगा देता हूँ। ओके, यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर दिखाई देगा क्लोज प्राइस। यहाँ पर देख सकते हैं आप क्लोज प्राइस। तो क्लोज प्राइस के ऊपर आपको क्लिक कर देना है जिसकी price less than five rupees होने चाहिए। मतलब यहाँ पर जीरो पॉइंट जीरो वन से आपको फाइव रुपीज़ वाले स्टॉक चाहिए। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको पता चलेगा यहाँ पर zero less than five rupees वाले स्टॉक यहाँ पर आपको आ गए। ओके, उसके बाद आपको मार्केट कैप लगा देना है। मार्केट कैपिटल कितना होना चाहिए, ग्रेटर देन टेन करोड़। तो यहाँ पर मैं टेन करोड़ से ज़्यादा वाले स्टॉक मुझे चाहिए। ओके, यहाँ पर देख सकते हैं आप। उसके बाद आपको यहाँ पर लगाना है। अब तीसरा हमारा क्राइटेरिया क्या है, डेप्ट to equity ratio less than one होना चाहिए। मतलब हमें यहाँ से पता चलेगा कि वो कंपनी काफ़ी, उसके ऊपर काफ़ी कर्जा जो है कम है। ओके, तो यहाँ पर आपको क्या कर देना है, ऐड फिल्टर पर जाना है। यहाँ पर आपको सर्च कर देना है डेप्ट टू इक्विटी रेशो। यहाँ पर आप देख सकते हैं डेप्ट टू इक्विटी रेशो। उसके बाद यहाँ पर आपको डन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। ओके, और डेप्ट टू इक्विटी रेशो, ओके, यहाँ पर आपको दिखाई देगा one, okay, zero to one यहाँ पर डेप्ट टू इक्विटी रेशो है और यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इससे आपको ये तीन क्राइटेरिया आपने लगाया है। सबसे पहला market capital greater than ten crore होना चाहिए, उसकी price less than five rupees होना चाहिए, डेप्ट to equity ratio less than one होना चाहिए। ओके, ये तीन क्राइटेरिया हमने लगाया है। उसके बाद देखते हैं यहाँ पर स्टॉक कौन से आ गए। ओके, यहाँ पर देखिए लॉयल स्टील इंडस्ट्रीज लिमिटेड, ये सबसे पहले स्टॉक आ गया है। उसके बाद दूसरा स्टॉक यहाँ पर आ गया है सूरत टेक्सटाइल मिल्स लिमिटेड। उसके बाद Indian Infotech software limited. Okay, ये सभी स्टॉक यहाँ पर आ गए हैं। अब हम क्या करते हैं यहाँ पर देखते हैं इन स्टॉक में भी कौन सा स्टॉक यहाँ पर कितना चल रहा है। ओके, तो यहाँ पर मैं क्या कर देता हूँ, ये मार्केट कैप के हिसाब से आ गए हैं सभी स्टॉक, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले लॉयल स्टील देखते हैं। ओके, लॉयल स्टील के अंदर देखते हैं कि स्टॉक कितना अच्छा है क्या है। ओके, यहाँ पर डिटेल हमें पता चलेगी। यहाँ पर देखिए इंटरेस्ट वैल्यू ये सभी बताया गया है, नो रेड फ्लैग में ये स्टॉक नहीं है, इसकी प्राइस लगभग दो रुपये चल रही है। उसी के साथ अगर आप ये स्टॉक देखेंगे आपको पता चलेगा इसका फाइनेंशियल ट्रेंड भी देखिए, मतलब इतना बुरा भी इसका फाइनेंशियल ट्रेंड नहीं है। ओके, उसी के साथ इसकी होल्डिंग अगर आप देखेंगे तो प्रमोटर होल्डिंग भी देखते हैं इसके अंदर, यहाँ पर देख सकते हैं आप प्रमोटर होल्डिंग 46.12% है। उसी के साथ अगर आपको देखना है इसके अंदर म्यूचुअल फंड की होल्डिंग 0.04%, उसके बाद डोमेस्टिक होल्डिंग यहाँ पर कुछ भी नहीं है, प्लेज कर दिया है इन्होंने। उसके बाद फॉरेन इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग कुछ भी नहीं है, और रिटेल ट्रेडर की होल्डिंग यहाँ पर इतनी है और इन्होंने भी यहाँ पर प्लेज कर दिया है। मतलब यहाँ से आप देख सकते हैं पूरी जानकारी। ओके, उसके बाद अगर दूसरा स्टॉक अगर आपको चाहिए तो वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। ओके, जैसे कि फिलाटेक्स फैशन, ओके, इसे देखते हैं हम।
ओके, इसके अंदर देखिए ये इसकी प्राइस 2.8 रुपीज़ चल रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका भी फाइनेंशियल ट्रेंड देखिए, इसका रेवेन्यू यहाँ पर बढ़ता ही जा रहा है। ओके, लास्ट थ्री ईयर से यहाँ से यहाँ से यहाँ से। ओके, और उसके अंदर प्रॉफिट भी देखेंगे तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर बताया जा रहा है। Okay, zero point zero six, zero point thirty, zero point seventy, मतलब एक काफ़ी उछाल देखने को मिल रही है। उसके साथ इसकी होल्डिंग अगर आप देखेंगे तो पता चलेगा आपको प्रमोटर होल्डिंग कितनी है, देखिए 1.54 है और बाकी की होल्डिंग रिटेल ट्रेडर की होल्डिंग है। तो इससे आपको क्या है, देखिए इस तरीके से स्टॉक आपको आ जाएंगे। अब देखिए हम क्या करते हैं, इसके अंदर हम लगा देते हैं और एक screener. ओके, तो यहाँ पर मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ पर मैं डाल देता हूँ promoter holding. Okay, promoter holding कितनी होनी चाहिए, ग्रेटर देन, ओके इससे भाई थोड़ा, ओके ठीक है, ग्रेटर देन होनी चाहिए फोर्टी परसेंट। ओके ओके यहाँ पर देखिए अब हमने क्या लगाया है, प्रमोटर की होल्डिंग ग्रेटर देन फोर्टी परसेंट होनी चाहिए। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर जाते हैं और एक ऐड फिल्टर यहाँ पर लगा देते हैं और यहाँ पर मैं सर्च कर देता हूँ प्रमोटर होल्डिंग, देखिए, और इसे डन कर देता हूँ। ओके, इसके अंदर देखिए मैं इसे एडिट कर देता हूँ और यहाँ पर कम से कम कितना चालीस परसेंट तो होना चाहिए। ओके, यहाँ पर देखिए इस तरीके से। अब देखिए ये स्टॉक हमारे पास जो आ गए हैं इसके अंदर प्रमोटर के होल्डिंग चालीस परसेंट से ज़्यादा है। ओके, कोई भी स्टॉक अगर आप देखेंगे, देखिए आशीर्वाद कैपिटल देखते हैं, इसके अंदर देखिए अभी, ओके यहाँ पर देखिए अभी इसकी प्राइस चल रही है आशीर्वाद कैपिटल की 3.98 और इसका अगर आप देखेंगे डिविडेंड अच्छा है, एंट्री पॉइंट अच्छा है, नो रेड फ्लैग में है, मतलब नहीं है। ओके, और रिटर्न वर्सेस एफडी और इंटरेस्ट वाली ये सभी यहाँ पर दिक्कत वाली बात है सिर्फ। लेकिन बाकी की चीज़ें अगर आप देखेंगे तो देखिए कंपनी किस तरीके से मतलब प्रॉफिट एक अच्छा खासा कर रही है एज़ कंपेयर टू रेवेन्यू। उसी के साथ अगर आप इसकी होल्डिंग देखेंगे तो इसकी होल्डिंग चालीस परसेंट से ज़्यादा होनी चाहिए। प्रमोटर होल्डिंग देखिए फिफ्टी वन परसेंट है। इस तरीके से आप स्टॉक यहाँ पर ढूंढ सकते हो। ओके, उसी के साथ देखिए जैसे आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर पैन इंडिया इसके अंदर भी देखते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए ये स्टॉक यहाँ पर ओपन कर दिया है। अभी इसका प्राइस कितना चल रहा है, zero point four eight price चल रहा है। ओके, यहाँ पर देखिए अभी ये लॉस में थी लेकिन अभी ये प्रॉफिट में आ चुकी है। इसके अंदर होल्डिंग देखते हैं प्रमोटर होल्डिंग कितनी है, यहाँ पर देखिए forty five point five one percent इतनी है। मतलब यहाँ से आपको क्या है कि स्टॉक पता चलेंगे कि कौन से स्टॉक penny stock है। उसी के साथ आप अपने हिसाब से जो क्राइटेरिया आपका उस हिसाब से आप इसके अंदर लगा सकते हैं। जैसे कि लास्ट सेल्स ग्रोथ जो है, सेल्स ग्रोथ, ओके, तो यहाँ पर आप लगा सकते हैं सेल्स ग्रोथ लास्ट थ्री इयर्स के कितने होने चाहिए, ग्रेटर देन फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। ओके, इस तरीके से आप लगा सकते हैं इसके अंदर, मतलब जो भी आपका क्राइटेरिया है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर एक लगा देता हूँ, ओके, इसके अंदर दिखाता हूँ मैं, जैसे कि मैं यहाँ पर लगा देता हूँ सेल्स ग्रोथ।
ओके, तो यहाँ पर मतलब एक ग्रोथ के हिसाब से आप जाएंगे तो यहाँ पर देखिए ग्रोथ, तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि historical earning per share, okay ये कैश फ्लो है, ये इसके अंदर आप लगा सकते हैं जो भी आपको चाहिए, जो डेटा मतलब जिस तरीके से आपके रिक्वायरमेंट है उस तरीके से आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको मतलब एक बिल्कुल आसान तरीके से आपको इतने सारे स्टॉक में से इतने फिल्टर होके आ गए, कितने स्टॉक यहाँ पर देखिए सिर्फ ट्वेल्व स्टॉक है जिसके अंदर आप यहाँ पर ट्रेड भी कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगता है। मतलब देखिए यहाँ से स्टॉक सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको देखना है कि यार वो स्टॉक अच्छा है या नहीं है, उसके ऊपर मतलब मार्केट के अंदर यहाँ पर कंपनी ने अब तक कितना अच्छा रिटर्न दिया है, कंपनी ने रेवेन्यू कितना बढ़ रहा है as compare to previous year, उसी के साथ उसका नेट इनकम कितना आ रहा है, उसी के साथ वो कंपनी अर्निंग पर शेयर कितनी है एक शेयर के बदले, ये सभी डेटा आप बाकी का डेटा जो होता है वो बाद में देख सकते हैं। ओके, मतलब एक बार आपको एक स्टॉक यहाँ पर आ जाएंगे, ये बारह स्टॉक में आप ढूंढ सकते हैं, लेकिन अगर इतने चार हज़ार या पाँच हज़ार स्टॉक है इतने बड़े मार्केट में एन एस ई और बी एस ई में, उनमें से अगर ढूंढना है तो वो दिक्कत वाली बात है। तो ये तरीका है यहाँ पर आपको penny stock ढूंढने का। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, और आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आगे चल के और मैं एक अच्छे अच्छे वीडियो लाने का प्रयास करता जाऊँगा। इससे क्या होगा आपको भी पता चलेगा। और मार्केट में देखिए penny stock काफ़ी अच्छे भी होते हैं, लेकिन एक बात ध्यान में रखना है, penny stock में कभी भी ज़्यादा पैसा नहीं लगाना है। ज़्यादा से ज़्यादा कितना लगाना है, एक हज़ार तक पैसा लगा सकते हैं, उससे ज़्यादा कोशिश भी मत करिए, क्योंकि देखिए वो penny stock है, ओके, वो कभी भी जीरो भी हो सकता है, क्योंकि उसका प्राइस भी इतना कम चल रहा है तो वो, वो जीरो होने के लिए कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आपको वो चलता है अच्छा तो वो प्रॉफिट भी दे सकता है। तो इसलिए आपको penny stock भी ढूंढना है तो उसके अंदर भी क्वालिटी होनी चाहिए, मतलब वो कंपनी रेवेन्यू हमेशा बढ़ना चाहिए, सेल्स बढ़ना चाहिए, प्रॉफिट बढ़ना चाहिए, बाकी के सभी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, ये अगर आप इस तरीके से penny stock ढूंढेंगे तो वो आपके लिए एक अच्छा साबित होगा और आपको रिटर्न भी एक अच्छा मिलेगा। तो ये तो यहाँ पर आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही वीडियो को व्हाट्सअप, फेसबुक सभी जो सोशल मीडिया है उस पर शेयर करिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.